नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आप सभी का स्वागत करता हूं Live Cities के स्पेशल प्रोग्राम हेल्थ मंत्रा में। और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं pulmonologist doctor S K Madhukar. अक्सर Facebook के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से हम तक ये सवाल पहुंचाए जाती हैं कि महिलाओं को अक्सर चेस्ट पेन होता है और उसके बाद सांस लेने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो चलिए जवाब जानते हैं डॉक्टर साहब से कि आखिर इसका कारण क्या है। सर, सवाल सीधा यही है कि अक्सर महिलाओं का ये सवाल रहता है कि उन्हें चेस्ट पेन होता है और उसके बाद सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, ऐसा क्यों सर?
अ, अगर ख़ास करके महिलाओं के बारे में बात आपने की है तो किसी भी चेस्ट पेन को जानने से पहले ये देखना पड़ेगा कि चेस्ट में कहाँ कहाँ से पेन हो सकता है। अगर आप महिलाओं में देखें तो जो पहला जो पार्ट है, जो स्तन, ब्रेस्ट, ब्रेस्ट की किसी भी बीमारी से महिलाओं में चेस्ट पेन हो सकता है। जैसे अगर ब्रेस्ट में कोई नोड्यूल हो, कोई गांठ हो, या ब्रेस्ट में किसी भी तरह का अब्सेस इन्फेक्शन हो, उसकी वजह से महिलाओं में चेस्ट में पेन हो सकता है। दूसरी चीज़ देखें तो हमारे चेस्ट में मसल्स हैं, किसी भी तरह के मसल्स के खिंचाव या मसल्स की बीमारी से भी चेस्ट पेन हो सकता है। तीसरी चीज़ देखें तो आपके मसल्स के साथ साथ नर्व्स गुजरते हैं, तो नर्व्स जिसको हम न्यूराल्जिया कहते हैं, उसकी वजह से पेन हो सकता है। जैसे किसी को हर्पिस जोस्टर हो गया या पोस्ट हर्पेटिक न्यूराल्जिया, मतलब वो जो नर्व्स हैं उससे संबंधित बीमारी हो, उससे दर्द हो सकता है, चेस्ट पेन हो सकता है। तीसरा देखें तो रिब्स हैं, जो हड्डियां हैं, तो हड्डियों में अगर कोई फ्रैक्चर है उसकी वजह से चेस्ट पेन हो सकता है। हड्डियों में जो आपकी रिब्स की हड्डियां जहां बीच की हड्डियों से जुड़ती है वो कोस्टोकॉन्ड्रल जंक्शन, वहां एक कभी-कभी बीमारी होती है कोस्टोकॉन्ड्राइटिस टीथ सिंड्रोम, उसकी वजह से एक पर्टिकुलर पॉइंट पर दर्द हो सकता है। उससे और अंदर चलें तो फे, फेफड़े के आसपास, फेफड़े के बाहरी पोर्शन में एक कवर होता है प्लूरा, जो फेफड़े को कवर करके रखता है। तो किसी को प्लूरिसी हो, उसके कवर में बीमारी हो तो उसकी वजह से चेस्ट पेन हो सकता है। निमोनिया, उसकी वजह से चेस्ट पेन हो सकता है। आ, किसी के फेफड़े में पानी जमा हो हल्की फुल्की तो उसकी वजह से चेस्ट पेन हो सकता है। हवा जमा हो जाए, न्यूमोथोरैक्स, उसमें चेस्ट पेन हो सकता है। फेफड़े की धमनियों में क्लॉट हो जाए, एम्बोलिज्म, उसकी वजह से चेस्ट पेन हो सकता है। उसके बाद हम देखें तो अंदर हार्ट है, अगर हार्ट की एक लेयर होती है, जैसे फेफड़े की लेयर की बीमारी होती है उसी तरह हार्ट की लेयर की एक बीमारी होती है, उसको पेरिकार्डाइटिस कहते हैं, उसकी वजह से चेस्ट पेन हो सकता है। फेफड़े के धमनियों में क्लॉट का जमना, जिसको साधारण अर्थ में हम लोग हार्ट अटैक कहते हैं, उसकी वजह से चेस्ट पेन हो सकता है।
इसके अलावा फेफड़े में, हार्ट में आने जाने वाली जो खून की नली होती है उसमें अगर किसी तरह की बीमारी हो, एरोटिक डिसेक्शन या उसकी वजह से भी चेस्ट पेन हो सकता है। तो हम देखते जाएं जितने जितने आपके चेस्ट में जो जो पार्ट्स हैं वो हर पार्ट की बीमारी की वजह से चेस्ट पेन हो सकता है। और इनमें से कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिनमें चेस्ट पेन के बाद सांस फूल सकता है। आपको अगर स्तन में कोई बीमारी है तो चेस्ट पेन होगा, सांस नहीं फूलेगा। अगर आपके न्यूरालजिक नर्व में कोई बीमारी है, चेस्ट के नर्व में, तो चेस्ट पेन होगा, सांस नहीं फूलेगा। मसल्स में बीमारी है, चेस्ट पेन के साथ सांस फूल सकता है। पेशेंट के रिब में फ्रैक्चर है, चेस्ट पेन होगा, सांस नहीं फूलेगा। पर अगर हम अंदर जाएं, जैसे लंग्स में बीमारी है, उसके प्लूरा में बीमारी है, हार्ट में बीमारी है, तो इन सब की वजह से चेस्ट पेन के बाद सांस फूल सकता है। तो बहुत कम ऐसी वजहें हैं जिनमें चेस्ट पेन के बाद सांस फूलने लगता है। तो वो वजह हैं जैसे चेस्ट मसल्स, लंग्स की बीमारी, चाहे वो निमोनिया हो या प्लूरिसी हो, हार्ट की बीमारी, पेरिकार्ड पेरिकार्डियल इफ्यूज़न या हार्ट अटैक, हार्ट फेलियर, उसमें सांस लेने में दिक्कत होने लग सकती है। और जैसा मैंने पहले भी बताया, अगर इनमें से कोई बीमारी नहीं हो, सिर्फ स्ट्रेस हो या पैनिक अटैक्स हो, तो उसमें भी चेस्ट पेन होता है और फिर सांस फूलने लगती है। पर वो नॉर्मल पैनिक अटैक्स होते हैं, स्ट्रेस होते हैं, जहां हम पेशेंट की काउंसलिंग करते हैं और कुछ दवाइयाँ देते हैं, वो आराम हो जाता है। तो ये मुख्य वजह हैं चेस्ट पेन होने की, और कुछ वजह हैं जहां चेस्ट पेन के बाद सांस फूलने लगती है।
तो यहाँ पे आपने देखा कि डॉक्टर साहब ने किस तरीके से बताया कि चेस्ट पेन के कारण क्या हैं और उसके बाद चेस्ट पेन के बाद सांस क्यों फूलते हैं। और आखिरकार जाते जाते इन्होंने एक और बात कही कि स्ट्रेस की वजह से भी चेस्ट पेन और सांस फूल सकता है। तो किसी महान ने बड़ी कमाल की बात कही है कि 70 से 80% बीमारियां तो हमारे स्ट्रेस के कारण ही होती है। चलिए फिलहाल के लिए बस इतना ही। जुड़े रहिए Live Cities के साथ। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर आप Facebook पे ये वीडियो देख रहे हैं तो Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें। आप हमें Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।